Hello friends, welcome to Jharkhand Pariksha. आज के लिए आपको टॉपिक दिया गया था झारखंड के विद्रोह। अ, सभी विद्रोह को नहीं पढ़ना था क्योंकि बहुत सारे लेक्चर्स हैं। जो भी बच जाएगा उसको जो है हम लोग कल करेंगे। कल तो नहीं, परसों, क्योंकि कल कोई क्लास नहीं होगा, संडे है। ओके, तो इसमें जो है ढाल विद्रोह से लेकर ढाल विद्रोह से लेकर आपको कहा गया था संथाल विद्रोह तक पढ़ना है। कोल विद्रोह और संथाल विद्रोह याद रखिएगा, ये दोनों जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेंस के रिस्पेक्ट में भी, कोल विद्रोह और संथाल विद्रोह। तो इसको जो है अलग से मैं करवा दूंगा, है ना, उससे क्या तो कल ही इस पर कुछ ज़्यादा ज़्यादा ही क्वेश्चन रहेंगे। ओके, तो इसको छोड़कर सारे क्वेश्चंस इसमें शामिल हैं आज वाले लेक्चर में। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर वन है, किस क्षेत्र के भूमिजों को चुआड़ कहा जाता था? भूमिज एक जनजाति है, ओके, और ये जो जनजाति है ये इसके कुछ भाग कह सकते हैं किसान के रूप में उस समय रहते थे और कुछ जो है वन उत्पाद पर निर्भर करते थे। इसी में से कुछ लोग जमींदारों के पाइक के रूप में काम करते थे, पाइक। ओके, तो ये पाइक तो खैर ठीक है, बाकी जो हैं जो वन उत्पाद पर निर्भर करते हैं, जो किसान हैं, तो उनके कारण जो है अंग्रेजों के द्वारा भूमिजों को चुआड़ कहा जाता था। लेकिन किस क्षेत्र के भूमिजों को? जंगल महल। जंगल महल। अब जंगल महल किसे कहते हैं? अगर आप लोग अभी के रिस्पेक्ट में देखेंगे, प्रेजेंट में जंगल महल किसको कहते हैं? प्रेजेंट में जंगल महल जो है बांकुड़ा, बांकुड़ा हो गया, पुरुलिया, वेस्ट मिदनापुर, झारग्राम, झारग्राम। ओके, ये अभी के रिस्पेक्ट में जंगल महल है। लेकिन जिस समय की बात हो रही है, जब ये चुआड़ विद्रोह हुआ था, अच्छा ये ढाल विद्रोह मैंने अभी कहा जस्ट, ढाल विद्रोह तो बता दिया, कल हो गया था ना, ढाल विद्रोह हो गया था और हो विद्रोह, ये दो रिवोल्ट जो है करवा दिए गए थे, क्योंकि अंग्रेजों का जब प्रवेश होता है तो उसके दौरान आपको कुछ विद्रोह पढ़ने होंगे, ढाल विद्रोह, घटवाल विद्रोह, हो विद्रोह, तो ये सब हो गया था। चुआड़ विद्रोह से शुरुआत हुआ है। तो उस समय जब चुआड़ विद्रोह की बात हो रही है, उस समय जंगल महल का जो क्षेत्र था, इसमें कौन कौन से क्षेत्र शामिल थे? तो आपको अगर कभी पूछा जाएगा कि जंगल महल में कौन कौन सा क्षेत्र शामिल था, तो उसी समय के रिस्पेक्ट में आंसर करना, ना कि अभी के रिस्पेक्ट में। इसमें मिदनापुर, मिदनापुर, बांकुड़ा, ओके, वीरभूम।
वर्धमान, वर्धमान। ओके, तो ये सभी जो हैं जंगल महल में शामिल। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी जंगल महल। जंगल तराई जो ये संथाल परगना के क्षेत्र को कहा जाता था, राजमहल वाले क्षेत्र को, ठीक है, इसका answer option B. Next, Jharkhand का कौन सा क्षेत्र चुआड़ विद्रोह से संबंधित था? अगर आप पुराना वाला मैप देखेंगे जो कि राम तिवारी की पुस्तक में है, ये मैप को मैंने टेलीग्राम में जो है भेजा था। देखिए ये क्या है, ये हो गया ढालभूम, ये ढालभूम है, ओके, यहाँ पर कोल्हान है, इसके ऊपर में पोरहाट है, इसके ऊपर में क्या है, पोरहाट है। यहाँ पर सरायकेला हो गया, ठीक है, और इसके ऊपर सरायकेला के ऊपर जो है वीरभूम है, क्या है, वीरभूम। ये उस समय के हिसाब से बताया जा रहा है आपको, वीरभूम। इसके ऊपर पंचेत राज्य है, पंचेत राज्य, और इसके जस्ट ऊपर जो है यहाँ पर है जंगल महल, जंगल महल ये थोड़ा ज्यादा ऊपर हो गया है, जंगल महल यहाँ पर है। ओके, तो ये मेनली जो है चुआड़ विद्रोह जंगल महल से संबंधित था, और जंगल महल का वो पार्ट जो कि झारखंड में है उसमें इसका इफेक्ट कम है चुआड़ विद्रोह का। और यही कारण है कि जब आ, किसी सेंट्रल लेवल के एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि चुआड़ विद्रोह किस राज्य से संबंधित है, तो इसका आंसर पश्चिम बंगाल होता है, ना कि झारखंड, क्योंकि ज़्यादातर जंगल महल में ही इसका प्रसार हुआ था और वो एरिया जो कि पश्चिम बंगाल में बिलोंग करता है। झारखंड में देखा जाए तो झारखंड के दो क्षेत्र कौन कौन सा, एक तो सिंहभूम हो गया, एक तो सिंहभूम हो गया, दूसरा पंचेत, दूसरा पंचेत। ये दो इंपॉर्टेंट क्षेत्र हैं झारखंड के जहां पर चुआड़ विद्रोह का प्रसार हुआ था। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर ऑप्शन ए सिंहभूम हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है चुआड़ विद्रोह की शुरुआत किस वर्ष होती है? इसकी शुरुआत सत्रह सौ उनहत्तर में होती है, सत्रह सौ उनहत्तर। ओके, और इसकी शुरुआत बड़ा भूम और घाटशिला से होती है, ठीक है, बड़ा भूम और घाटशिला। वैसे ओवरऑल इसका एरिया देखा जाए कि कहाँ कहाँ इसका प्रसार होता है, तो इसमें सिंहभूम का क्षेत्र शामिल होगा, ओके, मानभूम हो गया, ये सभी बड़े क्षेत्र हैं, मानभूम हो गया, बड़ा भूम या बाड़भूम, पंचेत, बांकुड़ा, ओके, ये जंगल महल का ही क्षेत्र है, ठीक है, तो यहाँ पर मेनली इसका प्रसार हुआ था। और बोला जाए कि इसमें मुख्य रूप से किस जनजाति ने भाग लिया था, तो भूमिज जनजाति, मुख्य रूप से भूमिज जनजाति। ओके, प्रमुख नेता की बात की जाए कौन कौन से इंपॉर्टेंट लीडर्स थे, बहुत सारे लीडर्स लीडर्स थे, क्योंकि अलग अलग एरिया है ना, अलग अलग एरिया है तो लीडर भी अलग अलग होंगे। जैसे कि श्याम गंजम, श्याम गंजम धतका से लीड कर रहे थे इस विद्रोह को। फिर सुबल सिंह, सुबल सिंह ये कैलापाल से लीड कर रहे थे। जगन्नाथ पातर ये ढालपाड़ा से लीड कर रहे थे। रघुनाथ महतो, मंगल सिंह, लाल सिंह, दुर्जन सिंह, मोहन सिंह, ये सभी जो हैं इंपॉर्टेंट लीडर थे चुआड़ विद्रोह के। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सत्रह सौ उनहत्तर option B. Okay, next, Chuar विद्रोह के दौरान जमींदारी घटवाली पुलिस व्यवस्था को कब पुनर्स्थापित किया गया? ओके, देखिए ये जो विद्रोह हुआ था इसके कारण को पहले समझिए, आखिर ये विद्रोह हुआ क्यों था? तो इसके पीछे मुख्य रूप से तीन कारण हैं। पहला कारण ये है कि भूमिज लोगों का जो जमीन था उस पर अवैध रूप से कब्जा कर लिया गया था। ओके, जमीन पर अवैध रूप से कब्जा कर लिया गया था। दूसरा क्या है कि टैक्स जो है रेगुलरली बढ़ाया जा रहा था, इंक्रीज किया जा रहा था, और टैक्स जब भूमिज के लोग देने में असक्षम हो गए, टैक्स नहीं दे पा रहे थे, तो क्या किया गया, उनके जमीनों को नीलाम कर दिया गया। तो टैक्स नहीं देने पर, टैक्स नहीं देने पर जमीन की, जमीन की नीलामी। ओके, ये हो गया। एक तीसरा कारण जो कि प्रमुख है, जो कि आपको याद रखना चाहिए, देखिए यहां पर ये तो नॉर्मल हो गया ना, मतलब नॉर्मल जो लोग हैं उनसे संबंधित है ये, ठीक है। एक वर्ग वो है जो कि जमींदारों के साथ रहता है या जमींदारी वर्ग में संबंधित है, उससे संबंधित है। तो उस समय क्या था, पाइक की व्यवस्था थी, एक तरह से ये बॉडीगार्ड है, जमींदारों के लिए ये बॉडीगार्ड होता था। ओके, और इसमें स्थानीय लोगों को ही पहले शामिल किया जाता था, लेकिन समय के साथ क्या हुआ कि स्थानीय लोगों को निकाल करके जो बाहरी लोग हैं जिनको दिकू कहा जाता उनको यहाँ पर शामिल किया गया। ओके, तो इसका विरोध हुआ, व्यापक विद्रोह हुआ इसका। इसका विद्रोह जो है, इसका विरोध भूमिज लोगों ने भी किया, इसका विरोध जमींदारों ने भी किया, क्योंकि उनको जो है स्थानीय लोगों से ज़्यादा सुरक्षित महसूस हो रहा था, लेकिन ब्रिटिश के अनुसार ये व्यवस्था स्थानीय लोगों को ना दे करके बाहरी लोगों को दिया गया। ठीक है, तो जब विद्रोह हुआ तो ये जो है जमींदारी घटवाली पुलिस व्यवस्था, इसको पुनर्स्थापित किया गया। कब? दो डेट है याद रखिए। पहला क्या है, 6 मार्च 1800, इस समय पुनर्स्थापित हो गया, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन करने में टाइम लगा और ऑफिशियली पूरी तरह से मतलब सरकारी स्वीकृति इसको कब मिलती है, इसे मिलती है 13 दिसंबर 1805 को। ओके, अब आप सोचेंगे कि दो डेट है, किसको याद रखना है किसको याद नहीं रखना है, तो आपको याद जो है 6 मार्च 1800 को ही याद रखना है, यही याद रखना है। ठीक है, अगर पूछा जाए कि सरकारी स्वीकृति कब मिलती है जमींदारी घटवाली पुलिस व्यवस्था को पुनर्स्थापित करने के लिए, तो इसका आंसर होगा 13 दिसंबर 1805। इसलिए ऑप्शन में ये दोनों शामिल किया गया है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है। यहाँ पर इसका आंसर होगा 6 मार्च 1800, ना कि 13 दिसंबर 1805। ये हो गया। नेक्स्ट है, अपना गांव अपना राज दूर भगाओ विदेशी राज्य, ये जो नारा है ये किस विद्रोह से संबंधित है? ये चुआड़ विद्रोह से संबंधित है। चुआड़ विद्रोह इसकी शुरुआत कब होती है? सत्रह सौ उनहत्तर, ओके, और ये 1805 तक चलता है, ठीक है। इसके कुछ इंपॉर्टेंट जो ईयर वाइज फैक्ट्स हैं, एक तो सत्रह सौ उनहत्तर में इसकी शुरुआत हो जाती है। सत्रह सौ बिरासी में मंगल सिंह के द्वारा झालदा में विद्रोह किया जाता है। कहाँ? झालदा में मंगल सिंह के द्वारा। फिर सत्रह सौ तिरासी से चौरासी में कैलापाल में विद्रोह होता है। सत्रह सौ पंचानवे में पंचेत राज्य को नीलाम कर दिया जाता है टैक्स नहीं देने के एवज में। पंचेत राज्य की नीलामी कब होती है? सत्रह सौ पंचानवे में। सत्रह सौ अंठानवे में दुर्जन सिंह विद्रोह करते हैं, ओके। फिर आपको बताया गया कि 6 मार्च 1800 को जमींदारी घटवारी पुलिस व्यवस्था को पुनर्स्थापित किया जाता है ऑफिशियली 13 दिसंबर 1805। इसके दमनकर्ता कौन है इस विद्रोह के? इसके दमनकर्ता में लेफ्टिनेंट नन, फॉर्बिस, गुडियार और क्रॉफर्ड, ये लोग शामिल हैं, ओके। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट है, चेरोवंशी राजा रणजीत राय की हत्या किनके द्वारा की गई थी? अब यहां पर क्या है कि आप पहले इसकी वंशावली को समझ लीजिए। पलामू में चेरो वंश के पहले रक्सेल वंश का शासन था, ये आप जानते हैं, रक्सेल वंश का शासन था, ओके। तो रक्सेल वंश के जो लास्ट राजा थे इनका नाम था मानसिंह। मानसिंह, ये मानसिंह मुगल वाला नहीं है, ये रक्सेल वंश से संबंधित है, ठीक है। तो ये जो मानसिंह है इसी के ही एक सिपाही कह सकते हैं, कर्मचारी कह सकते हैं, इसी के व्यक्ति कह सकते हैं। तो भागवत राय, भागवत राय के द्वारा जो है इनकी हत्या कर दी जाती है, भागवत राय। और ये स्टैब्लिश करते हैं चेरो वंश, ये जो है चेरो वंश स्टैब्लिश करते हैं, ठीक है। अब क्या है कि जब चेरो वंश स्टैब्लिश होता है तो शुरुआत में तो भागवत राय है, भागवत राय के बाद अनंत राय, अनंत राय के बाद सहबल राय, सहबल राय के बाद प्रताप राय, प्रताप राय के बाद मेदिनी राय, मेदिनी राय के बाद है रुद्र राय, फिर दिक्पाल राय। ये साहेब राय मैंने कहा कहीं कह दिया था क्या? भागवत राय, अनंत राय, सहबल राय, ठीक है, सहबल मैंने कहा था, साहेब नहीं, ये सहबल है। यहां पर दिक्पाल, दिक्पाल राय आया, दिक्पाल राय के बाद साहेब राय, साहेब राय, ओके। अब साहेब राय से आपको समझना है, यहां पर चाहिए ब्लैंक पेज, इसी में देखिए।
साहेब राय। इसके जो उत्तराधिकारी होते हैं वो होते हैं रणजीत राय। इसके उत्तराधिकारी कौन है? इसके उत्तराधिकारी हैं रणजीत राय। ओके, रणजीत राय की हत्या इन्हीं के ही एक रिलेटिव के द्वारा कर दी जाती है, जिनका नाम है जय कृष्ण राय। किल्ड बाय जय कृष्ण राय। जय कृष्ण राय जो है ये राजा बनता है और इसमें, इस मुहिम में इनकी मदद की गई थी अमर सिंह के द्वारा। अमर सिंह जो है ये दीवान बनते हैं, ये दीवान बनते हैं। ओके, अब ये नया राजा नया दीवान हो गया। ठीक है, एक समय के बाद रणजीत राय का जो पोता है जिसका नाम है चित्रजीत राय, चित्रजीत राय। ओके, अब ये है, ये इसकी जो है मतलब कह सकते हैं कि बदला लेना चाहता है रणजीत राय का। इसका पोता रणजीत राय का पोता है। इधर यहां पर जो है ये अमर सिंह है। ओके, अमर सिंह का जो बेटा है, अमर सिंह का बेटा सैनाथ सिंह, सैनाथ सिंह की हत्या जय कृष्ण राय कर देता है। सैनाथ सिंह का भतीजा जयनाथ सिंह, जयनाथ सिंह का भतीजा, सैनाथ सिंह का भतीजा जयनाथ सिंह। अब ये जो है जय कृष्ण राय की हत्या करना चाहता है, क्यों? क्योंकि जयनाथ सिंह के जो चाचा थे सैनाथ सिंह, जो कि अमर सिंह के बेटे हैं, ओके, उनकी हत्या की है जय कृष्ण राय ने। ये आप समझ गए। तो ये दोनों मिलकर जो है इनको जय कृष्ण राय को चेतमा की लड़ाई में हराते हैं और इसकी हत्या कर देते हैं। फिर ये नया राजा बन गए, चित्रजीत राय जो है ये नया राजा बन गए और दीवान कौन बन गया है? दीवान बन गया है जयनाथ सिंह। अब इनके साथ जो ये राजा बन गए, तो यहां पर जय कृष्ण राय जो है इसी का एक व्यक्ति है उदवंत सिंह अखौरी बोलते हैं, उदवंत राय अखौरी, उदवंत राय अखौरी, ये इनके पोता को, जय कृष्ण राय के पोता गोपाल राय को लेकर जाता है पटना और इंसाफ की गुहार लगाता है कि राजा गोपाल राय बनना चाहिए। बन गया कौन? चित्रजीत राय। तो फिर यहां से विद्रोह शुरू होता है। कौन सा विद्रोह शुरू होगा यहां से? यहां से चेरो विद्रोह शुरू हो जाएगा। ओके, और पैरेलली जयनाथ सिंह के द्वारा जो विद्रोह किया जाता है वो कहलाता है भोक्ता विद्रोह, क्योंकि ये भोक्ता है। तो चेरो विद्रोह, भोक्ता विद्रोह, ये सब साथ में होता है। ओके, रणजीत राय की हत्या किसके द्वारा की गई थी? जय कृष्ण राय के द्वारा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, चेरो विद्रोह के प्रथम चरण की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? चेरो विद्रोह जो है ये दो फेज में होता है। ओके, पहला फेज जो है 1770 में शुरू होता है, 1771 में खत्म हो जाता है, जब गोपाल राय को राजा बना दिया जाता है। ओके, एक साइड कौन होता है? चित्रजीत राय और जयनाथ सिंह। किसके विरुद्ध विद्रोह होता है? अंग्रेज।
मतलब कंपनी और गोपाल राय, ठीक है। इसको कौन लीड कर रहा है? जो अंग्रेजी सेना उसको कौन लीड कर रहा है? Jacob Cammack, Jacob Cammack lead कर रहा है। ओके, ये पहला फेज हो गया। सेकेंड फेज जो है ये 1800 से लेकर 1819 तक होता है। ओके, 1800 से 1819। तो यहाँ पर प्रथम चरण की जो शुरुआत हुई है वो इसका आंसर हो जाएगा 1770, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, चेरो विद्रोह के प्रथम चरण के दमनकर्ता कौन थे? तो प्रथम चरण के दमनकर्ता कैमक। ओके, कैमक। ये आपको बताया गया था कि झारखंड में तीन क्षेत्र में कौन कौन सा, एक है रामगढ़, छोटा नागपुर खास, छोटा नागपुर खास और पलामू। इन क्षेत्रों में अंग्रेजों का जो प्रवेश होता है तो इसके लीडर कौन होते हैं? कैमक। इस इन्हीं को जिम्मेदारी मिलती है। रामगढ़ में अंग्रेजों के प्रवेश के समय घटवाल विद्रोह होता है, पलामू में अंग्रेजों के प्रवेश के समय चेरो विद्रोह होता है। ओके, तो चेरो विद्रोह के प्रथम चरण के दमनकर्ता कैमक थे। ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए हो गया। और इसमें आपको ध्यान रखना है कि कैमक के लिए, कैमक के लिए जो है एक तो चेरो विद्रोह, चेरो विद्रोह, साथ ही साथ भोक्ता विद्रोह भी हो जाएगा, है ना, भोक्ता विद्रोह। ओके, फिर घटवाल विद्रोह। घटवाल विद्रोह कहने का मतलब हो गया रामगढ़ में जब इनका प्रवेश होता है। यहां पर आप देख रहे हैं क्रॉफर्ड, क्रॉफर्ड का नाम आता है जब आप पढ़ेंगे चुआड़ विद्रोह। चुआड़ विद्रोह के दमन में क्रॉफर्ड का नाम आता है। मॉर्गन, मॉर्गन जो है ये ढाल विद्रोह, ढाल विद्रोह याद है ना, शुरुआत में जो है जब जगन्नाथ ढाल राजा बन जाते हैं उस समय तो खैर फर्गुसन होता है, फर्गुसन चला जाता है, ठीक है। फिर कौन आता है? कैप्टन रुक आता है। कैप्टन रुक असफल रहता है जगन्नाथ ढाल को पकड़ने में, नीमू ढाल को कैप्चर करता है, लेकिन कैप्टन रुक को हटाकर मॉर्गन आता है, मॉर्गन नीमू ढाल को राजा बनाता है। तो ये ढाल विद्रोह से संबंधित है मॉर्गन। क्लीवलैंड जो है ये दो तीन विद्रोह से संबंधित है। एक तो याद रखिएगा तिलका मांझी का विद्रोह, ओके, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कैमक। नेक्स्ट, कंपनी के द्वारा चेरोवंशी चूड़ामन राय, चूड़ामन होता है, ये जो है ये चूड़ामन होता है। चूड़ामन राय को किस वर्ष पलामू का विधिवत राजा बनाया गया? क्या लिखा हुआ है? विधिवत राजा कब बनाया गया? ओके, चूड़ामन राय को। गोपाल राय से हम लोग शुरुआत करते हैं। गोपाल राय 1 जुलाई 1771 में राजा बन जाते हैं, 1 जुलाई 1771। ओके, गोपाल राय के बाद गोपाल राय के बाद इनका जो उत्तराधिकारी होता है वो होता है बसंत राय, जो कि नाबालिग है 1780 में। गोपाल राय को गिरफ्तार कर लिया जाता है, उसके बाद इनके उत्तराधिकारी बसंत राय को राजा बनाया जाता है। बसंत राय की भी मृत्यु हो जाती है सत्रह सौ तिरासी में। ओके, अब क्या है कि बसंत राय के बाद, बसंत राय के बाद जो राजा बनते हैं, ये सत्रह सौ तिरासी में इनकी मृत्यु हो गई है। बसंत राय के बाद जो राजा बनते हैं वो है चूड़ामन राय। ठीक है, चूड़ामन राय। सत्रह सौ चौरासी में, सत्रह सौ चौरासी में चूड़ामन राय जो है वो राजा घोषित कर दिया जाता है। ठीक है, चूड़ामन राय ये जो है राजा बनाने की घोषणा कर दी जाती है। इसी के साथ कुछ पावर्स भी मिल जाते हैं, लेकिन वो टेम्पररी होता है। ये चूड़ामन राय जो है ये बसंत राय का सौतेला भाई है, उत्तराधिकारी है, तो टेम्पररी अधिकार दिया जाता है, अस्थायी अधिकार नहीं होता है, घोषणा कर दी जाती है। विधिवत राज्य अभिषेक जो होता है वो होता है सत्रह सौ अट्ठासी में राज्य अभिषेक। अभी अंग्रेजों के द्वारा मतलब कंपनी के द्वारा विधिगत स्वीकृति नहीं मिली है। विधिगत स्वीकृति मिलती है सत्रह सौ पंचानवे में, सत्रह सौ पंचानवे में। ओके, सत्रह सौ पंचानवे में कंपनी की विधिगत स्वीकृति मिल जाती है और बारह हजार आठ सौ बारह रुपए, आठ सौ बारह रुपए मासिक मालगुजारी पर ये जो है राजा बन जाते हैं। जब ये राजा बनते हैं चूड़ामन राय तो इनके दीवान कौन होते हैं? शिव प्रसाद सिंह। ओके, तो विधिवत राजा ये बनते सत्रह सौ पंचानवे में। तीनों ईयर है, चौरासी में घोषणा, अठासी में राज्य अभिषेक, पंचानवे में ऑफिशियल स्वीकृति मिलती है कंपनी से। ओके, नेक्स्ट, चेरो विद्रोह के दूसरे चरण की शुरुआत किनके द्वारा की जाती है? चेरो विद्रोह के दूसरे चरण की शुरुआत, देखिए पहला जो चरण था, पहला चरण इसको कौन लीड कर रहा था? चित्रजीत राय और जयनाथ सिंह। किनके विरुद्ध? एक तो कैमक अंग्रेजी सेना को जो लीड कर रहा है, कैमक हो गया, plus Gopal Rai, plus Gopal Rai. Okay, दूसरा जो फेज है, दूसरा फेज यहाँ पर आपने देखा कि चूड़ामन राय जो है ये राजा बन गया है। चूड़ामन राय के राजा बनने के साथ क्या होता है, बहुत सारे विद्रोह शुरू हो जाते हैं चूड़ामन राय के खिलाफ, इनके जो दीवान है शिव प्रसाद सिंह, इनके खिलाफ, कंपनी के खिलाफ। ओके, और ये जो है दूसरा फेज 1800 ईस्वी में भूखन सिंह के द्वारा विद्रोह की शुरुआत कर दी जाती है। किसके द्वारा? भूखन सिंह के द्वारा। ओके, भूखन सिंह के द्वारा। ठीक है, अब जब ये भूखन सिंह विद्रोह की शुरुआत करते हैं तो इसकी सूचना एस जॉन्स को, एस ये अंग्रेज अधिकारी है, इनको दी जाती है 1801 में, 1801 में जो है दी जाती है। इसके बाद जब ये सूचना मिलती है इनको तो फिर रपसेज को यहाँ बुलाया जाता है। रपसेज यहाँ पर आते हैं 1801 में, ओके, और उनको रपसेज को आंशिक सफलता मिल जाती है विद्रोह के रिस्पेक्ट में, विद्रोह को दमन करने में, ओके। साथ ही साथ रपसेज के बाद यहाँ पर जॉन्स का भी आगमन होता है, ठीक है, और यहाँ पर उद्देश्य यही है कि भुखन सिंह को पकड़ा जाए, भुखन सिंह को पकड़ा जाए, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन सी हो जाएगा भुखन सिंह, ठीक है। जब भुखन सिंह विद्रोह की शुरुआत करते हैं तो आसपास के जो क्षेत्र हैं, जैसे कि छोटा नागपुर खास हो गया, छोटा नागपुर खास हो गया, तमाड़ का क्षेत्र हो गया, सरगुजा हो गया, सरगुजा ही ये चला जाता है भुखन सिंह, इन क्षेत्रों का समर्थन मिलता है इनको, ओके। अब यहाँ पर देखिए, जब भुखन सिंह शुरुआत करते हैं विद्रोह की तो अंग्रेज अधिकारी इनके पीछे पड़े हुए हैं। तो यहाँ पर दो फैक्ट है कि किस तरह से ये विद्रोह जो दूसरा फेज है ये कैसे कमजोर पड़ता है। ये मैंने पेड क्लास में बताया है। ये दो फैक्ट आप याद रखेंगे कि वीक कैसे होता है। पहला ये कंसेप्ट है कि ये जो भूखन सिंह है, भूखन सिंह ये चले जाते हैं कहाँ, सरगुजा में, ओके, सरगुजा चले जाते हैं ये, और फिर जो है इनकी जानकारी प्राप्त नहीं होती है। ये सरगुजा चले, सरगुजा कहने का मतलब हो गया छत्तीसगढ़। 1802 में, 1802 में ये जो है जब कर्नल जॉन्स आते हैं तो फिर सरगुजा तक इनको जाना पड़ता है। एक फैक्ट ये हो गया। दूसरा ये है कि कैप्टन जॉन्स जो है ये आता है, भुखन सिंह को गिरफ्तार करता है और गिरफ्तार करके फांसी देता है। दोनों ही केस में जॉन्स लीड कर रहा है अंग्रेज अधिकार, अंग्रेजी सेना को, भुखन सिंह को गिरफ्तार करके फांसी दी जाती है। एक फैक्ट ये हो गया। दूसरा क्या है कि 1802 में ये सरगुजा चले जाते हैं और उसके बाद कोई जानकारी नहीं मिलती है। ये दोनों आप ध्यान में रखिएगा। Option C Bhukhan Singh. Next, Chudaman Rai के बाद पलामू का क्षेत्र कंपनी के द्वारा किसे दे दिया जाता है? अब क्या है कि पलामू जो है, पलामू इसका राजा तो नहीं कह सकते कि राजा बनाया जाता है, आप कह सकते हैं कि ये जो क्षेत्र है ये बेच दिया जाता है, ओके। इसके पहले जो दूसरा फेज का विद्रोह है इससे अंग्रेजों को फायदा हो नहीं रहा था, ओके। तो फाइनली यही होता है कि ये जो क्षेत्र है ये घनश्याम सिंह को, ये जो है घनश्याम सिंह, घनश्याम सिंह, ये घनश्याम सिंह जो है ये देव के राजा हैं, फतेह नारायण के बेटे हैं। तो पलामू की जिम्मेदारी जो है इनको दे दी जाती है। और इनका नाम कौन रिकमेंड करता है? रपसेज करता है। इनका नाम रिकमेंड करता है रपसेज, ठीक है। हालांकि उस समय रॉबर्टसन, याद रखिएगा रॉबर्टसन, रपसेज क्या बोल रहा है कि पलामू की जो जमींदारी है या जिम्मेदारी भी कह सकते हैं, ये घनश्याम सिंह को दे दिया जाए जो कि देव के राजा हैं। रॉबर्टसन का कहना है कि नहीं, ये जो है चूड़ामन राय के पास ही रहने दिया जाए। ठीक है, फाइनली होता ये है कि 1813 में, कब? 1813 में पलामू के नीलामी की घोषणा कर दी जाती है, नीलामी की घोषणा कर दी जाती है और 1815 में ये जो पलामू का क्षेत्र है ये घनश्याम सिंह को मिल जाता है। जब घनश्याम सिंह इस पर कब्जा करता है तो जितने भी जागीरदार हैं उनसे जागीर छीन करके नीलाम कर दी जाती है, टैक्स को बढ़ा दिया जाता है और इस कारण से 1815 के बाद एक विद्रोह फिर से शुरू होता है 1817 में। ओके, 1817 में, ठीक है। और यहाँ पर एक ईयर और याद रखेंगे, 1819 जो है ये पूरी तरह से पलामू का क्षेत्र रामगढ़ के कलेक्टर को दे दिया जाता है 1819 के बाद। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखिएगा घनश्याम सिंह इसका आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा विद्रोह चेरो विद्रोह के समानांतर हुआ था? तो जो पहला फेज है चेरो विद्रोह का पहला फेज, ओके, इसके साथ साथ जो है भोक्ता विद्रोह की शुरुआत होती है, इसके साथ भोक्ता विद्रोह की शुरुआत होती है। इसको कौन लीड कर रहा है? इसको लीड कर रहा है जयनाथ सिंह। इसको जो है जयनाथ सिंह लीड कर रहा है। ये कौन है? ये चित्रजीत राय का दीवान है। ये जो है चित्रजीत राय का दीवान है। ओके, जयनाथ सिंह भोक्ता थे और इसलिए भोक्ता विद्रोह इनके द्वारा जो विद्रोह किया गया उसको भोक्ता विद्रोह कहा जाता है। ठीक है, 1770 में ये शुरू हुआ था और तब तक चला जब तक गोपाल राय राजा ना बन जाए। ये जुलाई दो दो, जुलाई 1771 को गोपाल राय राजा बन जाते हैं और इस विद्रोह की समाप्ति हो जाती है। ओके, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? भोक्ता विद्रोह। नेक्स्ट, भोक्ता विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? जयनाथ सिंह इसका आंसर हो जाएगा, जो कि चित्रजीत राय के दीवान थे। ओके, फिर ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, घटवाल विद्रोह की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? घटवाल विद्रोह जैसे ही नाम आएगा आपको तुरंत समझना है कि अंग्रेजों का प्रवेश हो रहा है रामगढ़ में। ओके, अंग्रेजों का प्रवेश रामगढ़ में। तो कभी क्वेश्चन आ जाए कि घटवाल विद्रोह किस क्षेत्र से संबंधित है, तो क्या हो जाएगा? रामगढ़ हो जाएगा। ओके, तो ये जो है इसकी शुरुआत होती है 1772 में और ये 73 तक चलता है। ठीक है, 72 इसका आंसर हो जाएगा।
घटवाल जो है यहाँ पर ये मेनली विद्रोह लीड किया जा रहा है मुकुंद सिंह के द्वारा, जो कि रामगढ़ के राजा थे विद्रोह के समय, मुकुंद सिंह के द्वारा। इनकी जो प्रजा है ज्यादातर घटवाल हैं जो कि इनको समर्थन देते हैं, इसलिए इसका नाम क्या रखा गया है, घटवाल विद्रोह रखा गया है। घटवाल किनको कहा जाता था? जो घाटों की रक्षा करते थे। क्रॉस करने के लिए पहाड़ों में जो घाट बने हुए थे, बहुत सारे घाट थे, तो वहां पर लूटपाट ज्यादा होता था। तो सेफली किसी भी यात्री को, चाहे कोई भी हो, राजा हो, ओके, उनको सेफली एक जगह से दूसरे जगह पहुंचा दिया जाना, ये इनका काम होता था। घाट, घाटों की रक्षा ये करते थे। ओके, तो इसका आंसर ऑप्शन ए 1772 हो जाएगा। नेक्स्ट है, घटवाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो ये हो जाएगा मुकुंद सिंह, ऑप्शन बी मुकुंद सिंह हो जाएगा। याद रखिएगा, जब मुकुंद सिंह को शुरुआत में अंग्रेज के द्वारा जो है ऑफर दिया जाता है, कंडीशन रखा जाता है कि आप जो है मालगुजारी देना शुरू कीजिए, राजा बने रहेंगे, तो उस समय अमाउंट था बीस हजार रुपये। क्या था? बीस हजार। इतना जो है टैक्स देना है। जब मुकुंद सिंह को एहसास होने लगता है कि नहीं, अब जो है इनकी अधीनता स्वीकार नहीं होगी, तो ये जो है अपने एक वकील को भेजते हैं रामचंद्र सिंह को कैमक के पास। तो फिर कैमक क्या करता है, कंडीशन चेंज कर देता है। ओके, ये बात है 3 दिसंबर 1771 की। तो कंडीशन अब क्या करता है, ये बोलता है कि पहले का जो टैक्स बचा हुआ है वो तो देना ही होगा, साथ ही साथ इक्कीस हजार रुपए, इक्कीस हजार रुपए प्रति वर्ष की दर से 3 वर्ष के लिए आपको जो है ये पट्टे पर दिया जा रहा है। मतलब रामगढ़ की जिम्मेदारी फुल्ली नहीं दिया जा रहा है, कंप्लीटली नहीं है, ये पट्टे पर 3 वर्ष के लिए दिया जा रहा है, प्रति वर्ष इक्कीस हजार रुपए देना होगा। तो मुकुंद सिंह का कहना ये होता है कि मैं राजा हूं ना कि रैयत, और ये ऑफर को ठुकरा कर विद्रोह करना पसंद करते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पर हो जाएगा मुकुंद सिंह। नेक्स्ट, घटवाल विद्रोह के दौरान किस अंग्रेज अधिकारी की हत्या हो जाती है? अब मुकुंद सिंह है, ओके, ये लीड कर रहे हैं विद्रोह को, इनके अगेंस्ट में कौन कौन है? एक तो कैमक है, ओके, और इन्हीं का एक रिलेटिव है तेज सिंह, जिनको राजा बनना है, तेज सिंह। साथ ही साथ एक और अंग्रेज अधिकारी है जिसका नाम है इवेंस, कैप्टन इवेंस, ओके, ये है। तो इसमें सेना में जो शामिल था एक व्यक्ति के द्वारा, घटवाल से ही वो संबंधित था, उनके द्वारा जो है इवेंस की हत्या कर दी जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा option C Evans. Next, Ghatwal विद्रोह से संबंधित जिला कौन सा है? ये रामगढ़ हो जाएगा। ओके, रामगढ़ के राजा मुकुंद सिंह इसको लीड कर रहे थे, कैमक जो है अंग्रेजी सेना को लीड कर रहे थे। नेक्स्ट, तेज सिंह को रामगढ़ का विधिवत राजा किस वर्ष बनाया जाता है? ये विद्रोह जो है 1773 तक चलता है, तिहत्तर तक चलता है। तिहत्तर में तेज सिंह को तेज सिंह को राजा तो नहीं बनाया जाता है, ओके, लेकिन बहुत सारे पावर दिए जाते हैं और कहा जाता है कि तीस हजार रुपए प्रति वर्ष की दर से मालगुजारी देनी होगी। अभी ये राजा नहीं बना है, ओके, तो तिहत्तर में इनको प्रभार दिया जाता है, तीस हजार रुपये प्रति वर्ष की दर से मालगुजारी देनी है। विधिवत राजा ये कब बनता है? सत्रह सौ चौहत्तर में। सत्रह सौ चौहत्तर में ये विधिवत राजा बनता है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट, पहाड़िया विद्रोह कितने चरणों में घटित हुआ था? ओके, पहाड़िया विद्रोह जो है ये टोटल चार चरणों में हुआ था और इसमें ईयर कौन कौन सा, ये ईयर भी आपको याद होना चाहिए। पहला चरण जो था ये सत्रह सौ बहत्तर, दूसरा सत्रह सौ अठहत्तर, तीसरा सत्रह सौ उनासी और चौथा सत्रह सौ इक्यासी से बिरासी। ये जो फोर्थ वाला फेज है इसको लीड किया था रानी सर्वेश्वरी ने और रीजन इसका यही था कि दामिने को दामिने को की घोषणा की गई थी और यहाँ पर राजाओं के बहुत सारे क्षेत्र जो हैं वो अंग्रेजों के अधीन आने वाले थे। क्यों? क्योंकि संथालों को बसाना था। इस क्षेत्र में पहाड़ियाँ रहा करते थे ना, तो पहाड़िया से इनको फायदा होता नहीं था, संथाल आते तो खेती करते, इसलिए संथालों को बसाने के लिए इस क्षेत्र को दामिने को की घोषणा की गई थी, बनाने की घोषणा की गई थी। घोषणा हुई थी, बनाया गया था अठारह सौ के बाद। ओके, तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन डी फोर हो जाएगा। नेक्स्ट, पहाड़िया विद्रोह के तीसरे चरण का नेतृत्व किसने किया था? तीसरा जो फेज है ये कब हुआ था? पहला सत्रह सौ बहत्तर, दूसरा अठहत्तर, तीसरा उनासी। ओके, तो ये जो तीसरा फेज है इसको लीड किया था जगन्नाथ देव ने। तीसरा जो है, अच्छा यहाँ पर जो है जगन्नाथ देव ये दूसरे फेज को जो है लीड करते हैं। पहला फेज बहत्तर में हुआ था जिसको रमना आहड़ी ने नेतृत्व दिया था। अठहत्तर में दूसरा फेज हुआ था, जगन्नाथ देव के द्वारा ये जो है नेतृत्व किया गया था। सेवेंटी नाइन का जो टाइम था, ये सेवेंटी एट में जब विद्रोह हुआ तो वो तो ठीक चला। सेवेंटी नाइन में जब विद्रोह होता है तुरंत इसका दमन कर दिया जाता है। रीजन ये है कि क्लीवलैंड के द्वारा बहुत सारे जो है ऑफर दिए गए थे, योजना बनाया गया था जिससे बहुत सारे पहाड़ियों को सरकारी नौकरी दी गई थी, है ना, तीरंदाजी के रूप में उनको रखा गया था। तो इसमें कोई लीडर नहीं था, कोई भी इसमें लीडर नहीं था। यह स्टार्ट हुआ और खत्म हो गया तुरंत। ओके, तो इसका आंसर यहाँ पर यह होना चाहिए था, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। सेवेंटी नाइन में ये तुरंत खत्म हो जाता है। ठीक है, इसमें क्लीवलैंड के द्वारा क्या क्या किया गया था? जब क्लीवलैंड आता है तो सैंतालीस पहाड़िया सरदार को अपने पक्ष में कर लेता है। ठीक है, तेरह सौ धनुर्धर के रूप में जो है पहाड़ियों को अपॉइंट किया जाता है, सरकारी नौकरी दी जाती है। ठीक है, और इनको सैलरी पर रखा जाता है, दो रुपए से लेकर जो है दो रुपए से लेकर दस रुपए तक जो है सैलरी पर रखा जाता है। ठीक है, और रानी सर्वेश्वरी का ये चौथा फेज है, इक्यासी वाला, सत्रह सौ इक्यासी। नेक्स्ट ये हो गया दामिने को। दामिने को की स्थापना किस वर्ष की गई थी? यहाँ पर क्या लिखा हुआ स्थापना, ये अलग अलग टर्म है। जब लोग बोलेंगे कि इसकी घोषणा कब हुई है, तो घोषणा सत्रह सौ इक्यासी के समय जब रानी सर्वेश्वरी के द्वारा विद्रोह किया गया था। ओके, और सत्रह सौ इक्यासी के बाद इसकी जो स्थापना होती है ये अठारह सौ चौबीस में ये स्टैब्लिश हो गया। दामिनो को क्या है? दामिने को जो है ये वो एरिया है जहाँ पर संथालों को बसाना है। तो इसमें राजा राजाओं के कुछ जमीन भी आ रहे थे और वो पूरी तरह से अंग्रेजों के अधीन हो जाता, तो इसी के कारण से इसका विद्रोह किया गया था। यह स्थापना हुआ, लेकिन कौन कौन सा एरिया इसमें दामिने को के अंतर्गत रहेगा, कौन सा नहीं रहेगा, इसके लिए इसका सीमांकन किया गया। तो ये जो सीमांकन होता है ये कब होता है? अठारह सौ बत्तीस में। अठारह सौ बत्तीस में, तो तीन अलग अलग ईयर हो गया। ठीक है, स्थापना बोला जा रहा है तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? अठारह सौ चौबीस। अठारह सौ चौबीस में स्थापना, बत्तीस में सीमांकन, और अठारह सौ सैंतीस में इसके जो पहले शासक बनकर आते हैं वो हैं James Potent. James Potent, okay, इसका आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट, हिल असेंबली प्लान किनके द्वारा शुरू किया गया था? ये आप याद रखेंगे कि पहाड़िया विद्रोह के दौरान इसे शुरू किया गया। पहाड़िया विद्रोह के दौरान क्यों? बहुत सारे पहाड़िया लोगों को जो है इस प्लान के तहत फायदा पहुंचाने के लिए क्लीवलैंड के द्वारा स्टार्ट किया गया था। ऑप्शन सी क्लीवलैंड हो जाएगा। नेक्स्ट, तमाड़ विद्रोह की शुरुआत जो है, ओके, ये जो क्वेश्चन है तमाड़ विद्रोह की शुरुआत किस वर्ष की गई थी, ये बहुत ही लंबा चला था। ये विद्रोह सत्रह सौ बिरासी में स्टार्ट होता है, सत्रह सौ बिरासी में स्टार्ट होता है और ये अठारह सौ इक्कीस तक चलता है। कब? अठारह सौ इक्कीस तक चलता है। ठीक है, बिरासी से लेकर इक्कीस, और इसके बीच ये छह चरणों में घटित होता है। कितने चरणों में? सिक्स फेजेस। अलग अलग लीडर मिलेंगे, अलग अलग दमनकर्ता मिलेंगे। ओके, विद्रोह में देखिए, विद्रोह में आप क्या याद रखेंगे, पूरा तो पूरा कहानी पढ़ लेंगे, उसमें याद आपको ये रखना है, एक तो ईयर हो गया शुरुआत का, शुरुआत कब होता है, ठीक है, मेन लीडर कौन है, दमनकर्ता कौन है, दमनकर्ता कौन है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट एरिया, लोकेशन, ये आपको याद रखना है। ये चार पॉइंट पर ध्यान रखेंगे आप जब विद्रोह पढ़ेंगे, ठीक है। ओके, तो इसकी जो शुरुआत होती है वो सत्रह सौ बिरासी, सत्रह सौ बिरासी में जो है इसकी शुरुआत होती है। और किस क्षेत्र में घटित हुआ था? पंच परगना, पंच परगना। ओके, अब पंच परगना में क्या है? बुंडू, सिल्ली, राहे, तमाड़, ये सब है ना। तो ये तमाड़ क्षेत्र, तमाड़ क्षेत्र से इसकी शुरुआत होती है और तमाड़ क्षेत्र वाला ही जो विद्रोह है इसका वो सबसे व्यापक था। ओके, तो तमाड़ विद्रोह की शुरुआत किस क्षेत्र से होती है? तमाड़ क्षेत्र से होती है और यही कारण है कि इसका नाम तमाड़ विद्रोह, हालांकि पूरा का पूरा पंचपरगना क्षेत्र इसमें शामिल है। तमाड़, सिल्ली, बुंडू, राहे और सोनाहातू, ये पांच क्षेत्र को मिलाकर क्या बोला जाता है? पंचपरगना बोला जाता है। ऑप्शन ए तमाड़ हो जाएगा। नेक्स्ट, तमाड़ विद्रोह कितने चरणों में घटित हुआ था? छह चरणों में। कौन कौन सा ईयर है? पहला जो फेज है ये है सत्रह सौ बिरासी से तिरासी, दूसरा सत्रह सौ नवासी, ओके, तीसरा सत्रह सौ चौरानवे, अठारह सौ सात, अठारह सौ दस और अठारह सौ उन्नीस। ओके, ये छह फेजेस हैं, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, तिलका मांझी आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? इसमें तिलका मांझी आंदोलन के लिए आपको जो है तीन ईयर याद रखने हैं, सत्रह सौ तिरासी, चौरासी, पचासी, तिरासी, चौरासी, पचासी। अब इसमें क्या क्या होता है? तिरासी में क्या है, इस विद्रोह की शुरुआत होती है। हालांकि तिलका मांझी के द्वारा पहले से ही, इसके पहले से ही विद्रोह की शुरुआत कर दी गई थी, लेकिन वो उतना व्यापक नहीं था कि उसको काउंट किया जाए। तो तिरासी में ये ऑफिशियली स्टार्ट हो जाता है। चौरासी में क्या होता है, क्लीवलैंड, क्लीवलैंड को जो है तीर से मार, मारकर ये घायल करते हैं, बाद में इनकी मृत्यु हो जाती है। और पचासी में तिलका मांझी गिरफ्तार कर लिए जाते हैं और इनको फांसी की सजा दी जाती है। तो ये तीन ईयर है। तिरासी में विद्रोह की शुरुआत, चौरासी में क्लीवलैंड की हत्या, पचासी में इनको फांसी। ओके, तो तिलका मांझी आंदोलन की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तिरासी में। ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, और ये आता है क्वेश्चन, तिलका मांझी जो Important person है फ्रीडम फाइटर से संबंधित, वो बताया गया आपको, बहुत सारे चैप्टर्स कंप्लीट करवाए गए हैं। तो इनका जो है जन्म तिथि ये आएगा, किस एरिया में इनका जन्म हुआ है। ओके, तो भागलपुर, भागलपुर में सुल्तानगंज, सुल्तानगंज में गांव है जिसका नाम है तिलकपुर।
ओके, यहाँ पर इनका जन्म हुआ था 11 फरवरी 1750। इनके पिता का नाम क्या था? सुंदरा मांझी था। Okay, option C. Next, Tilka Manjhi को किस वर्ष फांसी दी गई थी? तिरासी, चौरासी, पचासी। तिरासी में क्या हुआ था? तिरासी में विद्रोह की शुरुआत, चौरासी में क्लीवलैंड की हत्या, पचासी में फांसी की सजा। क्या आंसर होगा? ऑप्शन बी होगा। ओके, और क्लीवलैंड कौन थे उस समय? भागलपुर के प्रशासक थे, अधीक्षक कह सकते हैं। नेक्स्ट, कोल विद्रोह की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? कोल विद्रोह जो है ये मेंस के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम लोग जब बात करेंगे भारत की प्रथम जनजातीय विद्रोह, भारत की प्रथम जनजातीय विद्रोह, अब इसमें कौन-कौन सा वर्ड यूज होगा देखिए, स्टेटमेंट वाले में ये आ सकता है इस तरह से। एक है सुसंगठित, क्योंकि बहुत ही ऑर्गेनाइज करके बहुत सारे अलग-अलग क्षेत्र से अलग-अलग लीडर इसमें शामिल थे, तो ऑर्गेनाइज था पूरी तरह से, सुसंगठित और काफ़ी ज़्यादा एरिया में इसका प्रसार हुआ था, सुव्यापक। लेकिन रामगढ़ का एरिया छोड़कर, रामगढ़ का एरिया छोड़कर इसलिए क्योंकि वहां पर छावनी था, है ना, कैंटीन था, इसलिए उस क्षेत्र में इसका प्रसार नहीं हुआ था। सुव्यापक और सुव्यवस्थित, सुव्यवस्थित। अगर बोला जाए प्रथम जनजातीय विद्रोह जो कि सुसंगठित है, सुव्यापक है, सुव्यवस्थित है, तो क्या हो जाएगा? कोल विद्रोह। लेकिन सबसे ज्यादा सर्वाधिक, सर्वाधिक सुसंगठित, सुव्यापक और सुव्यवस्थित, तो इसमें नाम क्या आएगा? इसमें नाम आएगा उलगुलान का, बिरसा मुंडा। तो ये दोनों के लिए आप याद रखेंगे, ये पहला हो गया और सबसे सर्वाधिक जो है ये उलगुलान हो जाएगा। इसकी शुरुआत होती है 1831 में। और ये आपको याद है कि हो जनजाति जो है, हो विद्रोह होता है, तो शुरुआत में तो ये नॉर्थ वाला क्षेत्र ये लोग जो है टैक्स देना शुरू करते हैं, साउथ वाला फिर भी ये संघर्ष कर रहा है। 1820 में इसकी शुरुआत होती है, 21 में संधि होता है। और संधि में क्या होता है कि 8 आना प्रति फल की दर से जो है 5 वर्षों तक देना है। 5 वर्षों के बाद ये क्या हो जाएगा? 16 आना हो जाएगा। तो इस संधि को बहुत ज़्यादा ये कह सकते हैं कि अपनी बेइज्जती मान, मान रहे थे और ये मौके की तलाश में थे हो जनजाति कि इनको मौका मिलेगा और ये विद्रोह करेंगे। तो इनको मौका मिलता है कोल विद्रोह में और सभी के सभी हो जनजाति इसमें शामिल हो जाते हैं। अब कोल विद्रोह को लेकर ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि कोल जो है ये एक जनजाति है, जनजाति का नाम है। जो नाम है कोल जनजाति वो अलग है। उस समय अंग्रेजों के द्वारा जनजातियों को क्या कहा जाता था इस क्षेत्र में, कोल्हान के क्षेत्र में कोल कहा जाता था। तो कोल का मतलब हो गया सभी जनजातियों के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द। ओके, इसका आंसर ऑप्शन बी। और ये है नेक्स्ट, कोल विद्रोह का प्रसार इनमें से किस क्षेत्र में नहीं हुआ था? झारखंड के सारे क्षेत्र में हुआ था, रामगढ़ को छोड़कर। ओके, रामगढ़ को छोड़कर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अंग्रेज की छावनी थी। और संथाल परगना, संथाल परगना को छोड़कर, संथाल परगना, संथाल परगना ये एरिया और ये रामगढ़। रामगढ़ कहने का मतलब हो गया इसमें हजारीबाग भी आ जाएगा, इसमें हजारीबाग भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये 29 क्वेश्चन है, इसमें रह गया है संथाल विद्रोह, संथाल विद्रोह और कोल विद्रोह के और भी क्वेश्चन रहेंगे, ये नेक्स्ट वाले चैप्टर में करवा दिया जाएगा। कोल विद्रोह बहुत दिनों के बाद जो है लेक्चर मैं कर रहा हूँ, कल से स्टार्ट हुआ था तो इसलिए हैंड राइटिंग कुछ ऐसी है। और कल संडे है तो संडे को शायद क्लास नहीं होगा, मंडे से इसको रेगुलर किया जाएगा। ओके, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। बाय।